संडे का दिन भारतीय टीम के लिए खुशियों का डबल डोज लेकर आया है। सबसे पहले तो भारतीय टीम को मिली जीत बांग्लादेश के सामने, जिससे वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप की पॉइंट टेबल में भारतीय टीम का एक रैंक से इजाफा हुआ। लेकिन दूसरी तरफ से उसके चंद ही घंटे के बाद जहां ऑस्ट्रेलिया ने साउथ अफ्रीका को आसानी से मात दे दी है, तो भारतीय टीम वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के पॉइंट्स टेबल पे तीसरे से दूसरे पायदान पर आ गई है। अगर देख लिया जाए, भारतीय टीम ने दो घंटे के अंदर अंदर छलांग लगा दी है, चौथे नंबर से सीधा दूसरे नंबर पर। अब किस तरह से नजर आ रहा है वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का पॉइंट्स टेबल, कैसा है सारा गणित, किस तरह से भारतीय टीम को बचे हुए मुकाबलों में करना होगा परफॉर्म, किस तरह से ऑस्ट्रेलिया ने साउथ अफ्रीका को बुरी तरह से दी है मात, वो सब जानने के लिए देखिए हमारी ये स्पेशल रिपोर्ट।
रविवार का दिन भारतीय क्रिकेट टीम के लिए दोहरी खुशखबरी लेकर आया है। इधर बांग्लादेश को पहले टेस्ट के पांचवें दिन भारत ने एक सौ अट्ठासी रनों के बड़े अंतर से हराया और टेस्ट सीरीज में एक जीरो की बढ़त हासिल की। उधर ऑस्ट्रेलिया ने ब्रिस्बेन में साउथ अफ्रीका को केवल दो दिनों के अंदर ही ध्वस्त कर दिया, जिसके चलते वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप की लड़ाई में टीम इंडिया को बड़ा फायदा हुआ है। आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप 2021-2023 के साइकिल में भारत ने दो स्थानों की लंबी छलांग लगाई है, जिसके चलते अब टीम इंडिया सीधे चौथे से दूसरे पायदान पर पहुंच गई है। चूंकि मौजूदा डब्ल्यूटीसी टेबल के टॉप पर बैठी ऑस्ट्रेलिया ने साउथ अफ्रीका को बुरी तरीके से रौंदा है। ब्रिस्बेन गाबा में खेले गए मुकाबले में मेजबान ने मेहमानों का सिर्फ दो दिनों के अंदर ही काम तमाम कर दिया। एक ग्रीन टॉप पर टॉस जीतकर ऑस्ट्रेलिया ने पहले अफ्रीका को बल्लेबाजी के लिए उतारा और उनकी पहली पारी मात्र एक सौ बावन रनों पर ही ढेर कर दी। हालांकि ऑस्ट्रेलिया भी पहली पारी में लड़खड़ाया, लेकिन ट्रेविस हेड के बानवे रनों की बदौलत ऑस्ट्रेलिया ने पहली पारी में दो सौ अठारह रन बनाए और चौसठ रनों की बढ़त हासिल की। वहीं दूसरी पारी में तो साउथ अफ्रीका की पूरी बल्लेबाजी ताश के पत्तों की तरह बिखर गई। केवल अड़तीसवें ओवर के अंदर निन्यानवे के स्कोर पर ही पूरी टीम का डब्बा गोल हो गया, जिसके बाद ऑस्ट्रेलिया को चौंतीस रनों का लक्ष्य मिला, जिसे बड़े सुकून से कंगारुओं ने हासिल कर मुकाबला अपने नाम किया। वहीं इस करारी हार के चलते अफ्रीका को डब्ल्यूटीसी में काफी बड़ा धक्का लगा है। आपको बता दें, इससे पहले तक अफ्रीकी टीम 10 मुकाबलों के बाद 6 जीत, बहत्तर अंक और 60 की विनिंग परसेंटेज के साथ दूसरे पायदान पर खड़ी थी, लेकिन कंगारुओं से मिली हार के कारण अफ्रीका का विनिंग परसेंटेज गिरकर केवल चौवन का रह गया है। वहीं पर बांग्लादेश को हराने से भारत का विनिंग परसेंट पचपन पॉइंट सेवन सेवन का हो चुका है, जिसके कारण भारत डब्ल्यूटीसी की अंक तालिका में साउथ अफ्रीका को पछाड़कर दूसरे पायदान पर विराजमान हो गई है और यहाँ से भारत के लिए फाइनल की उम्मीदें और भी जग गई हैं। अगर ऑस्ट्रेलिया ने अपने घर पर साउथ अफ्रीका का सफाया किया तो कंगारू टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में अपनी जगह पक्की कर लेंगे। इस सिनेरियो में दूसरे टीम के तौर पर भारत का रास्ता साफ हो सकता है। टीम इंडिया अगर बांग्लादेश में क्लीन स्वीप करती है और फिर ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ चार मैचों की टेस्ट सीरीज को तीन एक से भी अपने नाम करने में कामयाब रही तो भारत और ऑस्ट्रेलिया की वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में भिड़ंत हो सकती है। गौरतलब है कि मौजूदा टेस्ट चैंपियनशिप की साइकिल में फाइनल की रेस में ऑस्ट्रेलिया, साउथ अफ्रीका, इंडिया और श्रीलंका की टीमें हैं। इसमें ऑस्ट्रेलिया ने अफ्रीका को रौंद कर टॉप पर अपनी स्थिति काफी पुख्ता कर ली है। तेरह मुकाबलों के बाद नौ जीत और तीन ड्रॉ के साथ ऑस्ट्रेलिया के 120 अंक हो चुके हैं और कंगारुओं का विनिंग परसेंटेज 75 से बढ़कर छिहत्तर दशमलव नौ दो का हो गया है। इसके बाद तेरह मुकाबलों में सात जीत, सत्तासी अंक और पचपन दशमलव सात सात के विनिंग परसेंटेज के साथ दूसरे पर अब टीम इंडिया काबिज हो गई है, जबकि ऑस्ट्रेलिया के हाथों करारी हार झेलने के बाद साउथ अफ्रीका दूसरे से तीसरे पायदान पर खिसक गई है। ग्यारह मुकाबलों में छह जीत और बहत्तर अंकों के साथ साउथ अफ्रीका का विनिंग परसेंटेज रेशियो गिरकर चौवन दशमलव पाँच चार का रह गया है। वहीं दस मुकाबलों में चौसठ अंक और तिरपन दशमलव तीन तीन का विनिंग परसेंटेज के साथ श्रीलंका चौथे पायदान पर खड़ी है। उधर पाकिस्तान में लगातार दो मुकाबले जीतकर इंग्लैंड ने पॉइंट्स टेबल में पांचवें पायदान पर छलांग लगाई है, जबकि पाकिस्तान छठे पायदान पर खिसक गया है और फाइनल की दौड़ से लगभग बाहर हो चुका है। इसके बाद वेस्टइंडीज सातवें, न्यूजीलैंड आठवें और बांग्लादेश सबसे आखिरी में नौवें पायदान पर मौजूद है, लेकिन ये सभी फाइनल की रेस से काफी पहले ही बाहर हो चुके हैं। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या टीम इंडिया डब्ल्यूटीसी के फाइनल में अपनी जगह बनाने में कामयाब हो पाएगी या नहीं? हमें अपने जवाब नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। वीडियो अच्छी हो तो इसे लाइक जरूर करें।